की worksheet नंबर 109 तो पहले इसे आप लोग अच्छे से लेबल कर लेंगे, डेट डाल देंगे, हिंदी की आई है ये लिख लेंगे, अपना नाम, अपने टीचर का नाम और क्लास अपना लिख लेंगे। आज हम लोग क्या पढ़ेंगे? पुनरावृत्ति, यानी कि आज हम लोग दोबारा से रिपीट करेंगे उस चीज़ को। तो क्या लिखा प्यारे बच्चों, शाबाश, आप आपने मन करता है यानी कि जो पोएम थी उसको पूरे उत्साह और आनंद के साथ पढ़ा। तो आइए अब तक हमने जो कुछ भी पढ़ा है या इस कविता को सीखा है उसमें इसको दोहराते हैं कि हमने क्या सीखा क्या जाना। ठीक है, तो देखिए यहाँ लिखा है, पहला नंबर पे लिखा है कविता को बार एक बार फिर से पढ़िए और इस तालिका को समझकर भरने की कोशिश कीजिए। ठीक है, जैसे कि अब यहाँ लिखा है ना, सूरज बनकर दौड़ लगाऊं, तो दादा बनकर, पापा बनकर, तितली बनकर और चरखी बनकर क्या क्या करना था। ठीक है, तो चलिए एक काम करते हैं, हम लोग इसे देख लेते हैं कि हम दादा बनकर क्या करना चाहते थे, पापा बनकर, तितली बनकर और चरखी बनकर क्या करना चाहते थे। चलिए इसका आंसर देखते हैं। देखिए यहाँ आपका ना बाबा लिखा है, आपकी worksheet में दादा दे दिया गया है, तो कोई बात नहीं, आप उसे दादा बाबा एक ही चीज़ है, तो आप इसे कर लेंगे कि देखिए बाबा बनकर दोस्त जमाऊं, पापा बनकर मूछ बढ़ाऊं, तितली बनकर उड़ता जाऊं, है ना। और उसके बाद जो यहाँ पे लास्ट में दिया गया वो यहाँ दिया गया है कि चरखी बनकर पतंग उड़ाऊं। तो इस तरह से आप लोग इसे कर लेंगे। चलिए एक काम करते हैं, हम लोग लिख के इस आंसर को देख लेते हैं साफ साफ। इसका आंसर ऐसे लिखेंगे, दादा बनकर धोस जमाऊं, पापा बनकर मूछ बढ़ाऊं, तितली बनकर उड़ता जाऊं और चरखी बनकर पतंग उड़ाऊं। ठीक है, तो इस तरह से आप ये लिख लेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ आपको अगला क्वेश्चन दिया गया है, क्या कभी आपने मतलब कभी आपका मन भी शरारत करने को करता है? एक मज़ेदार सी शरारत जिसे आपने कभी किया हो या किसी को नुकसान ना हो, ठीक है, उसे लिखकर बताइए कि आप क्या शरारत करना चाहते हैं। हम्म, तो अब आप बता सकते हैं कि आप क्या शरारत करना चाहते हैं। वैसे मेरे दिल में तो इस तरह से कोई शरारत है नहीं कि मैं क्या करूं, क्योंकि मैं वैसे ही बहुत शरारतें करती रहती हूँ, है ना। तो खैर ये है कि जो शरारत आप लोग करना चाहते हैं स्पेशली, तो आप लोग वो कर सकते हैं। जैसे कि मैं क्या काम करती थी, मेरे दादू की टॉर्च हुआ करती थी और मुझे टॉर्च बड़ी पसंद थी, तो मैं हमेशा दादू की टॉर्च छुपा दिया करती थी। हम्म, अब जब वो बाहर मार्केट जाते थे, वो हमेशा अपने साथ टॉर्च को लेके जाया करते थे, तो वो ढूंढते थे। उन्हें पता चल गई थी ना कि ये शरारत मैं करती हूँ, तो वो कहीं नहीं ढूंढते थे, वो सीधा मुझे ढूंढते थे कि ये बताओ ये लड़की का है, इसको पकड़ के लाओ, टॉर्च अपने आप मिल जाएगी, है ना। तो इस तरह से आप कौन सी शरारत करना चाहते हैं या आपने कोई शरारत की हो इस तरह से मज़े की, जैसे मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है, तो आप लोग उसको लिख सकते हैं। हम्म, चलिए, क्योंकि शरारत तो बचपन में ही की जाती है ना, अगर हम शरारत नहीं करेंगे तो हमारा बचपन कैसा रहेगा। लेकिन हाँ, हमेशा याद रखिए, शरारत ऐसी नहीं करनी चाहिए जिससे कभी किसी को नुकसान हो। हम्म, चलिए आगे कर पढ़ते हैं अब हम लोग।
यहाँ देखिए आपको लिखा है, देखिए देखिए अपना बच्चों, अब यहाँ लिखा है कि जल्दबाजी में नैन्सी ने क्या किया, कुछ शब्दों पे अंकी बिंदी और चंद बिंदी लगाना भूल गई। क्या आप इन शब्दों को सही करने पर मदद कर सकते हैं कि कहाँ पे क्या लगेगा, उसको लगाकर बता दीजिए, उसकी मदद कर दीजिए। अब जैसे चंचल तो अंकी बिंदी, गाँव गाँव में चंद बिंदी, सुंदर अंकी बिंदी, वहाँ वहाँ में चंद बिंदी है ना, झोपड़ियाँ, झोपड़ियों में क्या आएगा, चंद बिंदी, ठीक है, थी में बस अंकी बिंदी, कुएँ चंद बिंदी, हम्म, बंदर अंकी बिंदी, बंदर अंकी बिंदी, ठीक है, जिन्हें अंकी बिंदी, और उसके बाद नहीं पे भी खाली अंकी बिंदी। तो इस तरह से आप ये सारी अंकी बिंदी वगैरह लगा सकते हैं कि जैसे चंचल का गांव बहुत सुंदर था, वहाँ बहुत सी झोपड़ियाँ थीं, झोपड़ियाँ भी थीं। एक दिन कुएं के पास कुछ बंदर, उसे कुछ बंदर दिखाई दिए जिन्हें देखकर वह डर गई। तभी दादाजी ने उसे समझाया कि ये बंदर किसी को नुकसान नहीं पहुंचाते हैं। तो इस तरह से आप लोग कर सकते हैं आराम से। वैसे यहाँ पे जो पहुंचाते लिखा है ना, इसके ऊपर भी चंद बिंदी आती है, तो आप इसके ऊपर भी चंद बिंदी लगा लेंगे। हम्म, जबकि सर ये डार्क नहीं किया है इन्होंने, तो आप लोग कर सकते हैं आराम से, आपको कोई प्रॉब्लम है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे आपका प्रश्न नंबर तीन है, क्या आप इन चित्रों को पहचान कर सही जगहों पर चंद बिंदु और अंकी बिंदु लगाने में इनका नाम लिख सकते हैं कि क्या कौन सी चीज़ क्या है। तो एक काम करते हैं, इन सबको, इन सबके आंसर जो है ना हम लोग फटाफट आंसर शीट पे देख लेते हैं ताकि आपको आसानी से समझ में आ जाए। वैसे क्या है झंडा, फिर क्या है पंखा, सांप और पेंसिल। तो आप इसे कर लेंगे। चलिए इसका आंसर देखते हैं। देखिए अब आप लोग लिख सकते हैं झंडा, पंखा, सांप, सा अंक, आकर अंडा, अंकी बिंदी, चांद बिंदी और पा सांप और पेंसिल, पा ए की मात्रा, अंकी बिंदी, सा सा में ई की मात्रा और ला पेंसिल। तो आप लोग इस तरह से लिख सकते हैं जल्दी जल्दी। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपका यहाँ पे चौथा क्वेश्चन दिया गया है, नीचे बने बादलों में पतंग से जुड़े कुछ शब्दों के नाम लिखे जो चीज़ें पतंग में आती है, जैसे कि अभी आपके डोर है, लाल कागज़ है, हरा कागज़ है, तीलियाँ हैं, है ना। तो ये सारी चीज़ें जो भी होती हैं ये सब आपको लिखना है कि कौन कौन सी चीज़ें पतंग से जुड़ी हुई होती है, जैसे कि आपका चरखी भी होती है ना, ऐसे लिख सकते हैं लाल कागज़, हरा कागज़, डंडी, चरखी, है ना, ये सारी चीज़ें चाहिए होती है, तो आप लोग इसे लिख लेंगे। तो लिखा बच्चों मैं हूँ मस्त मस्त मलंग पतंग। मस्त मलंग मलंग किसे कहा जाता है, यानी कि जो अपनी मस्ती में रहता है। बच्चों, बच्चे हो या बड़े, सभी को मैं हूँ पसंद, यानी हर कोई पतंग उड़ाना पसंद करता है ना। मैं कई रंगों और आकारों में पाई जाती हूँ, मुझे उड़ने का एक कल, कला है, यानी कि मेरे अंदर उड़ उड़ान की एक कला है, मैं उड़ सकती हूँ आसमान में। त्योहारों से मेरा एक ख़ास रिश्ता है, यानी कि त्योहारों के मौसम पे मकर संक्रांति, यूपी में तो ख़ास तौर से आपकी जब ये वसंत का मौसम आता है ना, बहुत ज़्यादा पतंग उड़ती है यूपी में।
उसी के साथ यहाँ लिखा है, पंद्रह अगस्त और रक्षाबंधन जैसे त्योहारों पर तो सारा आसमान रंग बिरंगे पतंगों से भर जाता है। मुझे हमेशा सावधानी के साथ सुरक्षित स्थान पर ही खड़े होकर उड़ाना चाहिए, क्योंकि देखिए बहुत सारे बच्चे ऐसे भी देखे हैं मैंने जो कि छत पे पतंग उड़ाते हैं या पतंग को कैच करने के चक्कर में दौड़ते हैं और नीचे नहीं देखते हैं और फिर वो ऊपर से नीचे गिर जाते हैं, फिर उनके काफ़ी ज़्यादा चोट भी आ जाती है। तो वही पतंग भी कह रही है कि आप लोग मुझे सावधानी से उड़ाएं और सुरक्षित स्थान पर खड़े होकर उड़ाएं, यानी कि पार्क वगैरह में खुले स्थान पर जाके। हम्म, मुझे उड़ाने के लिए कांच वाले पक्के मांझे का प्रयोग ना करें। भाई दो रुपए की पतंग अगर चली जाएगी तो क्या प्रॉब्लम है ना। कांच वाले पंख का जो आपका मांझा होता है उसका उपयोग ना करें आप लोग, क्योंकि उससे आपका हाथ कटने का खतरा बहुत ज़्यादा होता है। तो इसे आप लोग लिख लेंगे इस तरह से। तो आज की ये वर्कशीट को यहीं खत्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतने। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे Channel को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ हमारे Channel को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.